प्रियंका मैम, मैं आपसे ये बात करना चाहती हूँ, आपने स्कूटी और स्मार्टफोन की बात की है, क्या आपको मिल सकती है हम लोगों को?
बिल्कुल जरूर मिलेंगे अगर हमारी सरकार आएगी।
ये हम गारंटी कैसे, आप ये इसकी गारंटी कैसे है?
Priyanka Gandhi, Priyanka Gandhi, Priyanka Gandhi, नारी शक्ति,
प्रियंका जी हमारे बीच में आ चुकी हैं और वो कुछ ही क्षणों में मंच पर आएंगी। आयगिरी नंदिनी हमारा लड़की हूं लड़ सकती हूं का एंथम सॉन्ग है, उसको जरा प्ले करिए। और कुछ ही क्षणों में जिनका आप सबको इंतजार है, प्रियंका जी जिन्होंने इतना सशक्त नारा दिया है, वो हम सब के बीच में होंगी। आयगिरी नंदिनी।
Priyanka Gandhi.
पर मेरे साथ बोलो, मैं लड़की हूँ, ऐसे मैं लड़की हूँ,
लड़ सकती हूँ, लड़ सकती हूँ, लड़ सकती हूँ, लड़ सकती हूँ, लड़ सकती हूँ, लड़
लड़ सकती हूँ, मैं लड़की हूँ, लड़ सकती हूँ, मैं लड़की हूँ,
लड़ सकती हूँ।
सकती हूँ।
लड़ सकती हूँ। शाबाश। आप सब आज यहाँ आए हैं, मेरा इतना इंतजार किया है आपने, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मेरे ख्याल से कुछ लड़कियां अपनी बात रखना चाहती हैं, आइए।
प्रियंका मैम का यहाँ पे आप Sirsaganj में अब तक का बहुत बहुत स्वागत है। प्रियंका मैम, मैं आपसे ये बात करना चाहती हूँ, आपने स्कूटी और स्मार्टफोन की बात की है, क्या आपको मिल सकती है हम लोगों को?
बिल्कुल जरूर मिलेंगे अगर हमारी सरकार आएगी।
ये हम गारंटी कैसे, आप ये इसकी गारंटी कैसे है?
अब गारंटी आपको मुझ पर भरोसा करना पड़ेगा
भरोसा तो हम करेंगे, कुछ नेता आते हैं बोल के चले जाते हैं, कि किसकी गारंटी लूं मैं?
जी। इसीलिए मैं चाहती हूँ कि अगर सारी महिलाएं एकजुट होकर राजनीति को बदलने की कोशिश करें और समझें कि जो आजकल जो राजनीति हो रही है कि वचन दिया उसे रखा नहीं, धर्म के आधार पर राजनीति कर ली, जाति के आधार पर वोट मांग लिए, उसके बाद आपके लिए कोई काम नहीं किया। इसीलिए मैं चाहती हूँ कि महिलाएं समझें कि किस तरह की राजनीति हो रही है और उसे बदलने के लिए शक्ति आप सब में है। इसीलिए हम चाहते हैं, हमने जो घोषणा पत्र बनाया है सिर्फ महिलाओं के लिए, सिर्फ स्कूटी और स्मार्टफोन नहीं है। स्कूटी और स्मार्टफोन एक माध्यम है आपको सुरक्षित रखने के लिए, आपको ऑनलाइन पढ़ाई करने का माध्यम है, लेकिन इसके अलावा आपको सशक्त बनाने के लिए हमने बहुत सारी ऐसी घोषणाएं की हैं जिनको रखने का हम वचन दे रहे हैं। और हम कह रहे हैं, बल्कि एक हमारा गारंटी कार्ड भी है जो आपके घर घर आ रहा है, उसमें आपका एक स्पेशल नंबर होगा। आपको गारंटी है कि अगर हमारी सरकार आएगी ये गारंटी कार्ड आप इस्तेमाल करिए और उसके तहत आपको ये मिलेगा। ठीक है, तो हमारी कोशिश पूरी है।
बहुत पहले भी सरकार बनी, हम हर किसी की बात मानते हैं, लेकिन सारे लोग ऐसे ही बोल के चले जाते हैं हमसे।
तो अब भरोसा करना पड़ेगा आपको, एक बार करके देखिए, है ना।
पर इससे पहले आपको किसी ने ऐसे लड़के दिखाया है?
नमस्ते मैम, मैं आपका बहुत बेसब्री से इंतज़ार कर रही थी, बहुत एक्साइटेड थी आपसे मिलने के लिए। आपने बहुत अच्छा अभियान चालू किया है कि लड़की हूँ लड़ सकती हूँ, तो उसके साथ हम लड़कियों के अंदर कई खूबियों के साथ एक खेल की भी खूबी होती है। तो मैं एक छोटे से गांव से हूँ, तो मेरे गांव में मैं कॉलेज में कई बार सिलेक्शन हुआ है, लेकिन खेलने के लिए बाहर जाना पड़ता है, तो हमारे गांव में जाने नहीं दिया जाता है। तो मैं बस यही कहना चाहती हूँ, जो लड़कियां प्लेयर बनना चाहती हैं लेकिन इस कारण रुक जाती हैं कि उन्हें बाहर नहीं जाने दिया जाता, तो मैं बस यही कहना चाहती हूँ कि उन्हें खेलने के लिए बाहर जाने के लिए सबकी परमिशन चाहिए होती है। तो मैं यही कहना चाहती हूँ कि आप इस चीज़ पे थोड़ा गौर करें और आप इसके लिए कुछ व्यवस्था करें। Thank you ma'am.
जरूर जरूर करेंगे हम, जरूर गौर करेंगे, क्योंकि जो स्पॉट है उसमें महिलाएं बहुत शक्ति के साथ कर सकती हैं और अगर सारी सुविधाएं मिले तो बहुत आगे बढ़ सकती हैं।
Thank you ma'am. Yes ma'am.
और आप सब में इतनी क्षमता है।
Yes ma'am.
कौन सी स्पोर्ट खेलती हो तुम?
मैं दौड़ रनिंग भी करती हूँ और मुझे खो भी बहुत अच्छा लगता है।
अच्छा, शाबाश शाबाश शाबाश, ठीक ठीक है, धन्यवाद।
तो मैं यही चाहती हूँ इस बात पे आप गौर करें। thank you ma'am, आपसे मिलकर मुझे बहुत अच्छा लगा। Thank you so much.
Thank you, thank you,
हमारे बीच में शिवानी शिकोहाबाद से आई हैं, ये ग्रेजुएट हैं और यूपीएससी परीक्षाओं की तैयारी कर रही हैं।
हेलो मैम, पहले तो मैं आपको welcome करना चाहती हूँ कि आप शिकोहाबाद और Sirsaganj जैसे छोटे शहर में आई। एंड सेकेंडली मेरा कंसर्न ये है कि रिजर्वेशन तो एक बहुत बड़ी बात है ही कि होना चाहिए वुमेन्स के लिए, लेकिन उसके लिए वैकेंसी भी तो हो।
धन्यवाद।
और जो हमारी करंट सेंट्रल गवर्नमेंट है उसके हिसाब से वैकेंसीज ना के बराबर हैं। इसका स्टैटिकल डाटा है मेरे पास, specially in Indian arm police forces, army, navy और एयरफोर्स में। जैसे कि अभी सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि एनडीए का एग्ज़ाम गर्ल्स के लिए भी कर दिया है, लेकिन उन्होंने वैकेंसी नहीं बढ़ाई है, तो कंपटीशन बॉयज़ में और गर्ल्स में बढ़ और गया है। तो जो हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट है वो लोगों को डिवाइड करने का काम करती है, कभी जेंडर के ऊपर, कभी हिंदू वर्सेस मुस्लिम के ऊपर।
इसको बुलाओ।
लेकिन जब हमने कांग्रेस की प्रीवियस हिस्ट्री देखी और स्टैटिकल डाटा निकाला तो वो हमेशा सबको साथ लेकर चलते थे, वो इंडियन के तौर पर लेकर चलते थे। तो मैम मेरा मेन कंसर्न है वैकेंसी को लेकर कि अगर आपकी गवर्नमेंट आती है तो आप वैकेंसी पर कैसे फोकस करेंगे।
एक हम पूरा एक विधान अभी कुछ ही दिनों में निकालने वाले हैं, जिसमें हमने यही बात की है कि हम भर्तियां कैसे कराएंगे, रोजगार कैसे बनवाएंगे और किस तरह से आप सबको ऐसे मौके मिलेंगे कि आप सब अपने पैरों पे खड़े हो पाएँ। इसका एक पूरा हमने भी स्टडी और एनालिसिस किया है। कुछ ही दिनों में शायद 3 या 4 तारीख को इसे हम पब्लिक भी करेंगे, उसमें सारा लिखा जाएगा। लेकिन आपने बहुत अच्छा पॉइंट निकाला कि अगर महिलाएं भी एलिजिबल हो जाती हैं एक चीज़ के लिए, तो उनके लिए क्या वैकेंसी क्यों नहीं बढ़ाई जाती? एक और बात है कि काफ़ी उत्तर प्रदेश में काफ़ी वैकेंसियां हैं जो भरी नहीं गई हैं और आज भी खाली पड़ी हैं, लेकिन सरकार ने जो काम करना था भरने के लिए वो काम नहीं किया। तो हमने ये कहा है कि ये काम हम पूरा करेंगे।
कोरोना धर्म नहीं देखता, जात नहीं देखता, अमीर गरीब ऊंच नीच नहीं देखता कोरोना। कोरोना सिर्फ मौका देखता है, लेकिन आप उसे मौका मत दीजिए। बस इतना कीजिए, जब कभी दफ्तर से बाजार से घर लौटिए तो इतना ख्याल जरूर रखिए कहीं आपके साथ कोरोना आपके घर तो नहीं जा रहा। भूलिए मत, कोरोना अभी जिंदा है।